अलो फ्रेंड मैं अभिशेक शर्मा आपका टेक्निकल क्लासेस पर स्वागत कर रहा हूं और आज यहाँ पर आपन बात कर रहे हैं एक्सरसाइस 3.1 की प्रॉब्लम नॉबर 2 की तो यहाँ पर देख लिए देख लिए क्या है तो सबसे पहली चीज़ है अग कॉपर बार शोइन फिगर 3.13 सब्जेक्टे टो एंटेंसाइड लोड 30 किलो नॉटन तो यहाँ पर आपके जो पूरी बार दे रखी है उसके उपर एक कॉंस्टेंट लोड लगा हूँ है वह 30 किलो नॉटन है उसने बोला है इसका यंग्स तो यहाँ पर अपन को इसको solve करना है तो solve करने के लिए simple है direct question दे रखा है तो अपन यहाँ पर इसका direct formula लगाता है जिससे की आपको जल्दी समझ में आजए तो क्या है देख लीए deformation is equal deformation first वाले part के लिए deformation second वाले part के लिए deformation third वाले part के लिए इसको आफ फर्स्ट मन लीजे, इसको आफ सेकंड मन लीजे, इसको आफ थर्ड मन लीजे तो क्या होगा आपका P L over A E for first के लिए, same for second के लिए, same for third के लिए P आपका constant है, E आपका constant है तो मैंने वो बाहर ले लिया तो P और E बाहर आ गया, bracket के अंदर होगे आपका L1 over A1, L2 over A2, plus के L3 over A3 अब यहाँ पर आपको value पूट करनी है, जो आपकी P की value उदर रखे हो दर रखे है, 30 into 10 to over 3 over E की value उदर रखे है, आपके 100 giga pascal, 100 into 10 to over 3 यहाँ पर आप notice करेंगे, L1 की value वो है आपकी बास 150 area की value pi by 4 d square है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर pi आपका बाहर ले लिया और 4 को भी मैं उपर बाहर ले लेता हूँ, तो यहाँ पर सिर्फ आपका d square बचेगा, जो बचेगा आपका 24 का square length होगी आपकी 200, आपका d की value 20 दे रिखे, तो 20 का square हो जाएगा, यहाँ पर आपकी length है 150 और यहाँ पर जो d की value 35 का square हो जाएगा, simple, तो अब इसको मुझे solve करना है, तो 1 by 1 में यहाँ पर आपके simple है, 20 का square, तो यह निकल का है, मेरा पास 0.5, इसके बाद मेरा 150 divided by 35 का square, तो यह हो गया है, 0.122, तो यह है मेरी bracket की value है, तो इसको मैं add कर लेता हूँ, सारी values को 0.5 plus 0.24 और plus answer, इसके बाद मुझे multiply करना है, जो उपर है, 4 multiply 30 into 1000, divided by 1000, cut भी कर सकता था, पर simple problem है, तो ज़्यादा आपन कुछ नहीं करते हैं, इसके अंदर, नीचे divide दिया दिया values का, तो मेरे पास जो answer है, वो है answer, 0.329431 mm, जो कि इसने लिख रखा है, 0.33 mm, simple answer है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगिए, तो फिलीज लाइक जरूर करना शेयर जरू करना, thank you for watching guys, thank you so much